नमस्ते दोस्तों, नाइन्थ क्लास की विज्ञान विषय में आपका फिर से स्वागत है। आज हम लेसन नंबर फर्स्ट की बात करेंगे, हमारे आस हमारे आसपास के पदार्थ। यानी पदार्थ क्या हैं, इससे पहले भी हम बात कर चुके थे कि पदार्थ क्या होते हैं। अब आज हम जो पदार्थ की संरचना के बारे में बात करते हैं कि पदार्थ संरचना यानी जो पदार्थ हैं वो किन किन ऐसे मतलब यौगिक तत्व या परमाणु से मतलब मिलकर बना होता है, वह कैसे क्रिया करता है, कैसे मिलकर बने होते हैं, इसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। यानी पदार्थ की संरचना जो है वो किन किन यहाँ पर जो हैं कुछ तत्व ऐसे दे रखे हैं, कुछ यौगिक हैं, मिश्रण हैं, परमाणु, इन सबसे मिलकर एक प्रकार से क्या होता है, पदार्थ का निर्माण होता है। इसकी संरचना यानी इसके स्ट्रक्चर कैसे होते हैं इसके बारे में चर्चा करते हैं। जैसे यहाँ पर हम और भी बात करते हैं कि जैसे इसमें किस प्रकार से यहाँ पर जो है परमाणु हैं वह किसे कहते हैं, परमाणु किन से मिलकर बना होता है, इसमें कौन कौन से मौलिक कण पाए जाते हैं, उसके बारे में चर्चा करते हैं। जैसे यहाँ पर देखा है परमाणु, परमाणु क्या होता है, तो वैसे हम देखते हैं एक प्रकार से परमाणु यानी एटम, यानी जिसको हम एक प्रकार से काट नहीं सकते वो परमाणु कहलाता है। जैसे इसकी हम चर्चा करते हैं यहाँ पर किसी भी पदार्थ का वो सूक्ष्म से सूक्ष्म कण जो अवि-, अविभाज्य होता है तथा रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेता है उसे हम परमाणु कहते हैं। परमाणु की खोज सबसे पहले किसने की थी? जॉर्ज डाल्टन ने की थी। कुछ परमाणु स्वतंत्र अस्तित्व में रह सकते हैं, जैसे यहाँ पर हैं हीलियम है, नियॉन है, फियोन है आदि यहाँ पर जो दे रखे स्वतंत्र अवस्था में पाए जाते हैं। परंतु कुछ परमाणु स्वतंत्र अस्तित्व में नहीं रह पाते, जैसे यहाँ पर ऑक्सीजन और हाइड्रोजन। तो ये एक प्रकार स्वतंत्र यानी परमाणु जो हैं अस्तित्व में नहीं रहते, स्वतंत्र अवस्था में नहीं रह पाते, किसी न किसी यौगिक के साथ मिलकर बने रहते हैं। उसी प्रकार से हम बा-, बात करते हैं यहाँ पर नेक्स्ट जो है इसका अणु के बारे में बात करते हैं। तो अणु क्या है, परमाणु का समूह होता है, यानी दो अलग अलग प्रकार से परमाणु से मिलकर बना होता है तो वो अणु कहलाता है। जैसे यहाँ पर दे रखा है एक प्रकार से दो या दो से अधिक परमाणुओं के समूह जो रासायनिक बंध द्वारा जुड़े होते हैं उन्हें सामान्य भौतिक विधि द्वारा अलग नहीं किया जा सकता, उसे हम क्या कहते हैं, अणु कहते हैं। अणु स्वतंत्र रूप में स्वतंत्र रूप से अस्तित्व में रह सकते हैं। जैसे यहाँ पर हम बात करते हैं हाइड्रोजन और ऑक्सीजन ही, तो यहाँ पर जो हाइड्रोजन है एक प्रकार से ऑक्सीजन से क्रिया करेगा एच टू बनाएगा, उसी प्रकार से ऑक्सीजन है किसी अन्य परमाणु से क्रिया करेगा तो यहाँ सी ओ टू का निर्माण करते हैं। तो परमाणु जैसे यहाँ पर है हाइड्रोजन यानी दो हाइड्रोजन मिलकर एक प्रकार से इसका निर्माण करते हैं। कैसे करते हैं इसके बारे में जैसे हम चर्चा भी करते हैं, यहाँ पर देखते भी हैं। जैसे यहाँ पर दे रखा है किस प्रकार से ये क्रिया करते हैं, हाइड्रोजन और हाइड्रोजन प्लस हाइड्रोजन मिलकर एक प्रकार से क्या कर रहे हैं, एच टू का निर्माण कर रहे हैं। उसी प्रकार से ऑक्सीजन और ऑक्सीजन मिलकर वो क्या करेंगे, ओ टू का निर्माण करते हैं। तो इस प्रकार से ये अणु है जो परमाणु का समूह होता है। नेक्स्ट हम टॉपिक के बारे में बात करते हैं। यहाँ पर जैसे देखते हैं तत्व क्या होते हैं? तो तत्व की अगर हम बात करते हैं, जैसे तत्व ऐसे शुद्ध पदार्थों को कहते हैं जो केवल एक ही प्रकार के परमाणु से बने होते हैं। जैसे यहाँ पर हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन तथा सिलिकॉन आदि एक प्रकार से क्या है, तत्व, यानी शुद्ध पदार्थ से मिलकर बने होते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, तत्व कहते हैं। अब तक कुल 118 तत्व खोजे जा चुके हैं, जिनमें से 94 तत्व धरती पर प्राकृतिक रूप से विद्यमान हैं। यानी जो आज हम पढ़ते हैं एक सौ अठारह तत्व पढ़ते हैं, यानी जो पीरियोडिक टेबल दे रखी है उस पीरियोडिक टेबल में यहाँ पर एक सौ अठारह तत्वों के खोजे जा चुके हैं। इसमें से मतलब 94 जो तत्व हैं ये प्रकृति में एक प्रकार से विद्यमान हैं। उसी प्रकार से हम यहाँ पर बात करते हैं कि जैसे किसी अणु में उपस्थित तत्वों के परमाणु की संख्या को जो उस तत्व की परमाणुकता कहते हैं, जैसे ओजोन में ऑक्सीजन की परमाणुकता कितनी होती है, तीन होती हैं। तो इस तीन के माध्यम से हम कह सकते हैं कि इसके मतलब जो यहाँ परमाणुता कितनी है, तीन दे रखी है। तो ये तत्व कहलाते हैं। उसी प्रकार से हम बात करते हैं किसकी, यौगिक की बात करते हैं, यानी यौगिक क्या है, किसे कहते हैं, इसकी चर्चा करते हैं। जैसे यहाँ पर हैं दो या दो से अधिक तत्वों के परमाणु एक निश्चित अनुपात में रासायनिक संयोग कर जो पदार्थ बनाते हैं उसे क्या कहते हैं, यौगिक कहते हैं। जैसे यहाँ पर क्या होगा, नमक दे रखा है, NaCl, जल, अमोनिया, सल्फ्यूरिक अम्ल आदि हैं। तो दो या दो से अधिक तत्व परमाणु एक दूसरे निश्चित अनुपात में रासायनिक संयोग या अभिक्रिया करते हैं और ये प्रकार से यौगिक का निर्माण करते हैं। यौगिक का सूक्ष्मतम कण जो स्वतंत्र रह सकता है एवं जिसमें यौगिक के सारे गुण विद्यमान हो उसे यौगिक का अणु कहते हैं। जैसे यहाँ पर जल, तो जल के अंदर यहाँ पर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिल गए। अमोनिया की हम बात करेंगे तो एक प्रकार से यहाँ पर नाइट्रोजन हाइड्रोजन मिलकर बना होता है। तो ये एक प्रकार से क्या कहलाएगा, यौगिक कहलाता है। उसी प्रकार से हम बात करते हैं यहाँ पर मिश्रण की बात करेंगे तो मिश्रण जैसे हम साधारण रूप से कहते हैं, मिश्रण क्या होता है, मिक्सचर कहते हैं। तो दो या दो से अधिक एक प्रकार से कोई भी तत्व या पदार्थ मिलकर वो एक प्रकार से क्या करेगा, मिश्रण का निर्माण करते हैं। जैसे यहाँ पर दो या दो से अधिक तत्व व यौगिक को निश्चित निश्चित मात्रा में मिलाने से बने पदार्थ को मिश्रण कहते हैं। इनमें अवयवों के मध्य कोई रासायनिक बंध नहीं होता है, अतः इसे आसानी से भौतिक विधि द्वारा अलग कर सकते हैं। जैसे शरबत हैं, दूध हैं, वायु हैं, बादल आदि हैं। तो ये प्रकार से क्या हुए, ये निश्चित अनुपात में मिलकर नहीं बने होते हैं। उसी प्रकार मिश्रण को दो भागों में वर्गीकृत किया जा सकता है। एक तो समांगी मिश्रण होता है, एक विषमांगी। समांगी मिश्रण का मतलब क्या होता है, जो एक प्रकार समान पदार्थों से मिलकर बना होता है समांगी मिश्रण कहलाता है। विषमांगी का अर्थ क्या होता है, जो मतलब अलग अलग यहाँ पर पदार्थ से मिलकर बने होते हैं विषमांगी मिश्रण कहलाता है। जैसे यहाँ पर नेक्स्ट दे रखा है मिश्रण के प्रकार यानी मिक्सचर कौन कौन से टाइप्स के होते हैं, समांगी मिश्रण और विषमांगी मिश्रण। तो समांगी मिश्रण किसे कहेंगे, ऐसे मिश्रण जिसमें सभी अवयव एक ही अवस्था और प्रावस्था में होते हैं उसे समांगी मिश्रण कहते हैं। जैसे वायु है तो समान मिश्रण इसमें है, विलयन आदि एक प्रकार। विषमांगी मिश्रण कैसे कहेंगे? ऐसा मिश्रण इसमें सभी अवयव अलग अलग अवस्थाओं और प्रावस्थाओं में रहते हैं उसे विषमांगी मिश्रण कहते हैं। जैसे दूध है, बादल है, धुआं है, तो इसके अंदर एक प्रकार से अलग अलग प्रकार के यहाँ पर जो पदार्थ जो है इसमें मिले बने मिल, मिले होते हैं, इसलिए ये एक प्रकार से क्या कहलाएंगे, विषमांगी मिश्रण कहलाते हैं। तो आज के टॉपिक में हमने किसके बारे में बात करी, पदार्थ की संरचना में। तो पदार्थ संरचना में यहाँ पर जो है तत्व क्या है, परमाणु क्या है, यौगिक क्या है और मिश्रण क्या है, इसके बारे में बात करती है। अगले वीडियो में हम इसके कुछ टॉपिक के बारे में चर्चा करेंगे। नमस्ते।